वैसे फ्रेंड्स आपका भी यहाँ पे GB WhatsApp बैन हो गया है, उसे आप अनबैन करना चाहते हो तो ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक के रिलेटेड एक वीडियो बनाया था, जिस वीडियो के नीचे मुझे काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स मेरे सब्सक्राइबर के कमेंट आ रहे हैं कि यहाँ पे मेरा जो WhatsApp है वो अनबैन नहीं हुआ है, मतलब कितना टाइम लगेगा अनबैन होने में, ईमेल कब आता है, सब कुछ यहाँ पे जानकारी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स आज एक सही तरीका, एक नया तरीका बताने वाला हूँ जहाँ पे बड़ी आसानी से आप GB WhatsApp को अनबैन कर सकते हो। अगर नॉर्मल WhatsApp भी फ्रेंड्स आपका बैन है तो भी फ्रेंड्स इस वीडियो को एंड तक देखना है, तो वो भी यहाँ पे अनबैन हो जाएगा। कुछ स्टेप आपको फॉलो करने, क्या कैसे करना है, कब तक यहाँ पे अनबैन हो जाएगा, सब कुछ जानकारी आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। वैसे नॉर्मल WhatsApp से पहले आप कौन सा WhatsApp यूज़ करते थे, WhatsApp F M, WhatsApp G B कौन सा यूज़ करते थे फ्रेंड्स, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब जो भी WhatsApp आप यूज़ करते थे फ्रेंड्स, तो वहाँ से आपको क्या करना है, जो भी आपने वेरिफिकेशन कंप्लीट किया तो उसे आपको हटाना है। अब कैसे आप हटा सकते हो, बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। एग्जाम्पल आप WhatsApp GB यूज़ करते हैं, वहाँ पे आपने वेरीफाई कर लिया, वहाँ पे आपको एरर शो हो रहा है, मतलब फ्रेंड्स ये वाला एरर आपको शो हो रहा है। अब ये एरर आपको शो हो रहा है या और कोई भी एरर शो हो रहा है, तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे अपने होम स्क्रीन पे आ जाना है एंड फ्रेंड्स जो भी थर्ड पार्टी WhatsApp आप यूज़ करते हैं उसे अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल कैसे करना है आपको भी बताएं। अनइंस्टॉल करने से पहले फ्रेंड्स यहाँ पे एक बार आपको क्या करना है, फाइल मैनेजर या माई फाइल ओपन करिए। यहाँ पे डिवाइस स्टोरेज या स्टोरेज के ऊपर क्लिक करना है, एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करना है, मीडिया के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे WhatsApp GB का फोल्डर मिल जाएगा, नहीं तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च करना है W P, W P dot com. Friends यहाँ पे आपको इसमें जो WhatsApp का बैकअप है वो मिल जाएगा, WhatsApp G B and normal WhatsApp का भी है। तो यहाँ पे अगर आपको क्या करना है, GB WhatsApp का नॉर्मल WhatsApp में आपको डाटा ट्रांसफ़र करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी फ्रेंड्स आपका ऑफिशियल WhatsApp है उसे प्ले स्टोर में जाके इंस्टॉल करना है, मतलब प्ले स्टोर ओपन करना है, वहाँ पे सिंपली आपको WhatsApp को सर्च कर लेना है। WhatsApp सर्च करने के बाद WhatsApp को इंस्टॉल कर लेना है। WhatsApp इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे सिंपली WhatsApp को आपको ओपन करना है। तो एग्जांपल मैंने WhatsApp ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, यहाँ पे अलो पर क्लिक करना है। एंड फ्रेंड्स जो भी WhatsApp बैन हो गए वो पहले यहाँ पे आपको डाल देना है फ्रेंड्स, ओके। वो आपको मोबाइल नंबर डाल के वेरीफाई कर लेना है, मतलब नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी फ्रेंड्स डालने के बाद तुरंत आपका जो WhatsApp है वो वहाँ पे खुल जाएगा, बट वहाँ पे फ्रेंड्स आपको एरर शो होने वाला है। एग्जाम्पल ये वाला एरर आपको शो हो रहा है, तो उसके नीचे रिक्वेस्ट रिव्यू का ऑप्शन आता है फ्रेंड्स, तो उस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक कर देते हैं, तो क्लिक कर दे फ्रेंड्स आपके सामने ये वाला इंटरफेस आने वाला है। नहीं तो फ्रेंड्स यहाँ पे रिपोर्ट डालने के लिए एक ऑप्शन आ जाता है, डब्बा आ जाता है, उस डब्बे में एक रिपोर्ट डालना है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए। तो उस रिपोर्ट को कॉपी करके बस यहाँ पे डालना है, नहीं सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको 24 आवर्स वेट कर लेना है फ्रेंड्स। वेट करने के बाद यहाँ पे आप चेक करेंगे बाद में, यहाँ पे मतलब एक दिन के बाद चेक करेंगे तो यहाँ पे आपका WhatsApp unbanned हो जाएगा।
मतलब आपको कहाँ पे चेक करना है, आप यहाँ पे फिर से जाएंगे whatsapp GB में या थर्ड पार्टी whatsapp इंस्टॉल करेंगे तो ऐसे नहीं करना है फ्रेंड्स। यहाँ पे ही आना है नॉर्मल whatsapp ऑफिशियल whatsapp में एंड यहाँ पे ही आपको फिर से आप वेरीफाई कर सकते हैं अगर आपने डिलीट किया या कुछ भी किया तो। बट प्लीज़ यहाँ पे आपको GB WhatsApp या थर्ड पार्टी whatsapp वहाँ पे इंस्टॉल करके वहाँ पे वेरीफाई करके वहाँ पे नहीं चेक करना है। वहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे परमानेंट आपका जो whatsapp है वो बैन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे 24 आवर्स मतलब एक दिन हो गए एंड unbanned नहीं हुआ है आपका whatsapp नंबर, तो इस स्थिति में फ्रेंड्स सेकंड तरीका यूज़ कर सकते हैं। अब ये तरीका तभी यूज़ करें जब यहाँ पे आपके 24 आवर्स एक दिन यहाँ पे कंप्लीट हो, उसके बाद ही फ्रेंड्स ये स्टेप आपको फॉलो करना है। स्टेप क्या है, बिल्कुल सिंपल इजी एंड आसान तरीका है। मतलब यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करना है एंड प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है WhatsApp business and WhatsApp business को इंस्टॉल कर लेना है। जैसे इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद सिंपली ओपन करना है फ्रेंड्स। अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करें, एग्री कंटिन्यू पे क्लिक करिए एंड यहाँ पे आपको यूज़ अ डिफरेंट नंबर इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो बैन आपका नंबर हो गया है वो यहाँ पे आपको डालना है एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी डालिए। तो ओटीपी डालते ही फ्रेंड्स ऑटोमेटिकली whatsapp वेरीफाई हो जाएगा एंड whatsapp पर फ्रेंड्स आपको ये वाला एरर आ सकता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सपोर्ट का ऑप्शन दिख सकता है, तो उस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे उस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आने वाला है। नहीं तो फ्रेंड्स ये वाला इंटरफेस आपको शो नहीं हो रहा है। तो सिंपल सी प्रोसेस है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर जब आप डालते हो तो यहाँ पे ही आपको थ्री डॉट मिल जाते हैं, ऑप्शन मिल जाता है। इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड हेल्प के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे this doesn't answer my question, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे आ जाएंगे फ्रेंड्स। अब यहाँ पे आपको एक रिपोर्ट पेस्ट करना है जो मैंने काफ़ी क्लियर और एंड अच्छी तरह से बताया। जो भी गलती है फ्रेंड्स वो यहाँ पे आपको बतानी है। उसके बाद फ्रेंड्स प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके जो परमिशन आते हैं उसे अलो करके फिर से प्लस के ऊपर क्लिक करके फ्रेंड्स प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट यहाँ पे आपको ऐड करना है। तो प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, आप देख सकते हैं। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे this doesn't answer my question इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड ईमेल के ऊपर क्लिक करना है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। नीचे सपोर्ट इन्फो में आपकी सब डिटेल जाती है, जैसे कि आप कौन सा whatsapp यूज़ करते हैं, आपका बैन नंबर क्या है, सब जानकारी जाती है। बस यहाँ पे बस आपको रिपोर्ट को सेंड करना है। जैसे रिपोर्ट को सेंड करेंगे फ्रेंड्स ईमेल का आपको वेट करना है एंड उसके बाद अब ईमेल आने के बाद भी फ्रेंड्स एक या दो दिन तक ज़्यादा से ज़्यादा वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, अपने जो whatsapp बिजनेस को ओपन करना है एंड वहाँ पे आपका जो whatsapp है वो unbanned हुआ दिखाई देगा आपको। फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो एक काम करिए फ्रेंड्स, किसी भी कंडीशन में आपको अभी जो भी थर्ड पार्टी whatsapp है उसके ऊपर स्विच नहीं करना है, उसके ऊपर आपको रजिस्टर नहीं करना है।
एंड ज़्यादा से ज़्यादा एक मंथ तक आपको वेट करना है। एक मंथ के बाद भी एक बार रिव्यू कर सकते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स आपका जो WhatsApp है वो अनबैन हो जाएगा। फ्रेंड्स ये जेन्युइन मेथड है एंड मैंने कई सारे अकाउंट अनबैन करवा दिए एंड उस वजह से मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। ओके, अब ये ट्राई करिए, उसके बाद मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे इस वीडियो को सेव करके रख सकते हैं क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद आपको फिर से एक मेथड आपको अप्लाई करनी है जो मैंने अभी आपको बताई WhatsApp बिजनेस की। ओके, अब फ्रेंड्स यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो हेल्प लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक कर सकते हैं एंड ज़रूर अदर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो भी ज़रा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब जाते जाते किसी को कोई अकाउंट रिकवर करना है, स्क्रीन के ऊपर की प्लेलिस्ट देख सकते हैं या दिखा सकते हैं किसी को प्रॉब्लम आ रही है तो। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.